नमस्कार दोस्तों, मैं Mithun Singh स्वागत करता हूं आप सभी का इस प्लेटफॉर्म पे जहां पे आपको हर तरह की वैकेंसी की अपडेट दी जाती है। अगर कोई नई वैकेंसी आती है या नया रिक्रूटमेंट आता है, बहाली आती है, तो उसकी पूरी इन्फॉर्मेशन आपको दी जाती है। अगर आप नए हो तो please do subscribe this channel and press the bell icon for the latest update. तो चलिए आज मैं बात करने वाला हूँ टीजीटी, पीजीटी, पीआरटी की सीट आई हुई है ARMY PUBLIC SCHOOL से। अगर आपने इन एप्लीकेशन पे इंटरेस्टेड हो अप्लाई करने के लिए तो आप ज़रूर से ज़रूर अप्लाई कर दें। आप लोगों से फिर से निवेदन करना चाहूँगा कि कमेंट सेक्शन में आप ज़रूर से ज़रूर लिखें कि आप किस सब्जेक्ट की प्रिपरेशन कर रहे हो। अगर आप पीआरटी टीचर की प्रिपरेशन कर रहे हो तो पीआरटी लिखें, और टीजीटी की कर रहे हो तो टीजीटी लिखें, और पीजीटी की कर रहे हो तो पीजीटी लिखें, और जय हिंद लिखना ना भूलें। Thank you so much. तो चलिए आज बढ़ते हैं। ARMY PUBLIC SCHOOL से वैकेंसी आई हुई है कानपुर से। जी हाँ दोस्तों, अगर कोई इंटरेस्टेड है तो देखो ये उनकी ऑफिशियल वेबसाइट है और आपको यहाँ पे न्यू पे क्लिक करना है। देखो एलएसबी से वैकेंसी आई हुई है। अब एलएसबी क्या है? लोकल स्क्रीनिंग बोर्ड, यानी कि अगर आपने ऑनलाइन जो ARMY PUBLIC SCHOOL का एग्ज़ाम हुआ था अक्टूबर में वो पास नहीं किया है तो भी आप एग्ज़ाम दे सकते हो। देखो यहाँ से हिंदुस्तान पेपर की आर्टिकल खुल गई है इनके पास। देखो मैं आपको पूरी डिटेल्स बता देता हूँ। ARMY PUBLIC SCHOOL कानपुर से वैकेंसी आई हुई है, पहली बात। दूसरी बात, यहाँ से देख सकते हो पीजीटी, टीजीटी, पीआरटी की वैकेंसी है। थोड़ा सा ब्लर है फिर भी आप एडजस्ट करके देख सकते हो। और ग्रुप डी की भी वैकेंसी है, स्पेशल एजुकेटर की वैकेंसी है। उसके बाद देखो यहाँ पे एक बात खा देखना, खास ख्याल रखना है आपको कि वो जो है फीमेल को प्रेफर करेंगे, है ना, ये बात का ध्यान रखना आप। उसके बाद देखो आपको क्या करना है, एक सौ रुपये का आपको डिमांड ड्राफ्ट बनाना है, हंड्रेड रुपीज़ का, जो कि रिफंडेबल नहीं होगा, यानी कि नॉन रिफंडेबल है। और आपको बनाना है किसके फेवर में, एपीएस कानपुर, यानी कि ARMY PUBLIC SCHOOL कानपुर के फेवर में बनाना है। सारे एजुकेशन जो सर्टिफिकेट्स हैं आपके और एक वर्क एक्सपीरियंस है उसका xerox copy, I mean photo copy जो है आपको सेल्फ अटेस्टेड करके यहाँ पे भेज देना है। पंद्रह फरवरी इसकी लास्ट डेट है, तो आप जल्द से जल्द अप्लाई कर सकते हो। याद रखना, ये मैं बता देता हूँ, सीएसबी अलग होता है और एलएसबी अलग होता है। कोई भी डाउट हो तो कमेंट करके पूछ सकते हो, या आप मेरी यहाँ से ईमेल आईडी देख सकते हो, ईमेल पे भी मैसेज करके क्वेश्चन को पूछ सकते हो। और जिन्हें भी रीट के नोट्स चाहिए होंगे तो वो यहाँ से मेरा मोबाइल नंबर आप देख सकते हो। मुझे आप पचास रुपये का अगर फ़ोन पे कर देते हो तो आपको जो एग्ज़ाम के अकॉर्डिंग, जो सिलेबस के अकॉर्डिंग रीट का एग्ज़ाम होने वाला है उसी के अंदर आपको।